भारतीय इतिहास के पन्ने पलटकर अगर आप देखेंगे तो आपको उसमें कई सारी प्रेम कहानियां मिलेंगी। फिर चाहे वो पृथ्वीराज या फिर संयोगिता की कहानी हो, बाजीराव मस्तानी की कहानी हो या फिर सलीम अनारकली की। इस सूची में फिरोज शाह तुगलक और गुजरी का भी नाम दर्ज है। हम आपसे हर वीडियो में अपील करते हैं कि अगर आपके पास कोई टॉपिक है तो आप हमें बताइए। अगर हमें सुझाव पसंद आया तो हम उस पर वीडियो बनाएंगे। और आप में से ही एक दर्शक के सुझाव पर हम वीडियो लेके आए हैं, जिसमें आज हम आपको बताएंगे फिरोज शाह तुगलक और गुजरी की प्रेम कहानी की शुरुआत कैसे हुई थी और उसका अंजाम क्या रहा था। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इनकी कहानी का कनेक्शन Hisar जिले के Gujri Mahal से जुड़ा है। कहा जाता है कि सन तेरह सौ चौवन में फिरोज शाह तुगलक ने इस जिले को गुजरी नामक एक दूध बेचने वाली के लिए बनवाया था। दरअसल वो पहली नजर में ही अपना दिल गुजरी को दे बैठा था। आइए जानते हैं कब और कैसे फिरोज शाह को गुजरी से प्यार हुआ और उसने किस वादे के चलते Gujri Mahal को बनवाया। बात उस जमाने की है जब Delhi के तख्त पर Muhammad bin Tughlaq काबिज था। उसके उत्तराधिकार के रूप में फिरोज शाह तुगलक खुद को तैयार कर रहा था। शिकार करना उसका पसंदीदा शौक था। एक दिन वो Hisar के घने जंगलों में अपने शिकार का इंतजार कर रहा था। तभी उसकी नजर एक चेहरे पर जाकर रुक गई और ये चेहरा गुज्जर जाति की एक युवती का था जो कि जंगल में मौजूद कुछ लोगों को दूध बेच रही थी। फिरोज काफी देर तक टकटकी लगाकर उसे देखता रहा। वो उसकी सुंदरता पर मोहित हो चुका था। कहते हैं इस पहली नजर में ही फिरोज गुजरी को अपना दिल दे बैठा था। उस दिन तो फिरोज गुजरी से बिना बात किए लौट गया, लेकिन उसका चेहरा उसकी नजरों से हट नहीं रहा था। उसने तुरंत अपने सैनिकों से उस युवती का पता लगाने को कहा और अपने मालिक के आदेश पर सैनिक दोबारा Hisar के जंगलों में पहुंचे और उस युवती के बारे में सारी जानकारी जुटा ली। चलिए आपको बताते हैं कैसे हुई शुरू ये प्रेम कहानी। उन्हें जब पता चला कि जंगल में कुछ गुर्जर जाति के लोग रहते हैं जो कि गाय भैंस पालने का काम करते हैं। गुजरी इसी जाति की एक लड़की थी जो दूध बेचने का काम किया करती थी। इसके बाद तो जैसे फिरोज के लिए Hisar का जंगल दूसरा घर बन गया था। वो रोज शिकार के लिए वहां जाता है और वैसे शिकार तो एक बहाना ही था। दरअसल वो गुजरी को देखने जाता था, उसे अपने दिल की बात कहना चाहता था। जल्दी ही उसकी मुलाकात गुजरी से हुई और फिर उसने देर न करते हुए गुजरी से अपने दिल की बात कह दी। फिरोज के लिए अच्छी बात यह रही कि गुजरी ने उसके प्यार को स्वीकार कर लिया और इस तरह से शुरू हुई दोनों की ऐतिहासिक प्रेम कहानी। चलिए अब आपको बताते हैं कि गुजरी के सामने फिरोज ने शादी का प्रस्ताव कैसे रहा।
आसपास के इलाके में इनके प्यार के किस्से मशहूर हो चुके थे। फिर एक दिन आया जब फिरोज ने गुजरी के सामने शादी करके अपने घर आने को कहा। शुरुआत में गुजरी को यकीन नहीं हुआ यह कि उसने शादी का प्रपोजल दे दिया है। एक दूध बेचने वाली लड़की को Delhi का अगला सुल्तान पत्नी बनाना चाह रहा था। खैर, फिरोज के भरोसा दिलाने पर गुजरी ने उसके प्रस्ताव को मान लिया। हालांकि Delhi जाने से पहले गुजरी ने एक शर्त रख दी। दरअसल वो अपने बूढ़े माँ बाप के बुढ़ापे का सहारा थी और उन्हें छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। उसने फिरोज को इस बारे में बताया, साथ ही Hisar में उनके लिए घर बनाने को कहा। लेकिन अब तक फिरोज Delhi के सुल्तान नहीं बने थे, लिहाजा गुजरी के लिए वो घर नहीं बना सके। फिर इसके बाद आपको बताते हैं कैसे उन्होंने इस वादे को निभाया। उन्होंने वादा किया था कि वो उसकी इच्छा को पूरा जरूर करेंगे। 1351 में फिरोज जैसे ही Delhi के तख्त पर बैठा, उसने बिना देर करते हुए Hisar को पूरी तरह से बदल कर रख दिया। उसने न सिर्फ वहां बुनियादी सुविधाओं का इंतजाम किया, बल्कि अपनी गुजरी के लिए एक शानदार महल तैयार करवाया, जिसे हिसार फिरोजा के नाम से बहुत प्रसिद्धि मिली थी। Gujri महल के ठीक पास में फिरोज ने अपने लिए भी एक किला बनवाया, जिसे Hisar का किला भी कहा गया। और इस वादे के पूरे होते ही गुजरी और फिरोज विवाह के बंधन में बंध गए और हमेशा के लिए एक हो गए। इस तरह से ये प्रेम कहानी इतिहास के पन्नों में अमर हो गई और Hisar के लोगों की जुबान पर आज भी इस प्रेम कहानी का जिक्र मिल ही जाता है और कई लोकगीतों में भी इसका जिक्र सुनने को मिलता है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के ग्वालियर में भी एक गुजरी महल मौजूद है, जिसे तोमर वंश के राजा मानसिंह तोमर ने अपनी रानी गुजरी के लिए सन 1476 से 1516 के बीच बनवाया था। और इस महल के अंदर 1920 के आसपास एक संग्रहालय की स्थापना भी की गई, जिसे 1922 में लोगों के लिए खोल दिया गया। ये संग्रहालय मध्य प्रदेश के सबसे पुराने संग्रहालयों में से एक है और लोगों के बीच खासा लोकप्रिय है। क्या आप भी इस जगह पर घूमने गए हैं? क्या आपने भी घूमा है गुजरी महल? क्या आपको इसके बारे में कोई जानकारी है तो जरूर आप शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में हमारे साथ। और हाँ, इसके साथ साथ मैं आप सभी दर्शकों को धन्यवाद करना चाहूंगी हमारी हिस्टोरिकल सीरीज को इतना प्यार देने के लिए। आप आपके मन में अगर कोई सुझाव है, कोई आप कमेंट करना चाहते हैं तो आप ज़रूर कीजिए, हमसे जुड़िए, उस सुझाव साझा कीजिए। अगर वो सुझाव हमें पसंद आया तो हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे और उसका नाम भी लेंगे कि इस बंदे ने हमें ये टॉपिक सुझाया था। तो देर किस बात की, अगर आपके दिमाग में, दिल में कोई भी सुझाव है तो लिख डालिए कमेंट बॉक्स में, पहुंचा दीजिए अपने विचार Rajasthan Samvad तक। फिर Rajasthan Samvad लेकर आएगा आपके बीच में वो इतिहास जो आपने कहीं नहीं सुना होगा, कहीं नहीं देखा होगा। नमस्कार वीडियो देखने के लिए।
बड़ी राजनीतिक पार्टी का टिकट चाहते हैं
और उस टिकट से जीतकर नेता बनने का भी इच्छा रखते हैं।
लेकिन प्रचार के लिए अभी भी वार त्योहार के पोस्टर बनाने का पुराना तरीका ही अपना रहे हैं।
राजनीतिक प्रचार के लिए पोस्टर हुआ पुराना, वीडियो इंटरव्यू का है जमाना।
राम मीडिया वर्क्स आपकी राजनीतिक प्रोफाइल को पावरफुल बनाने के लिए लाए हैं स्पेशल डिजिटल पैकेज,
जहां प्रदेश के लाखों सब्सक्राइबर्स वाले डिजिटल चैनल के रिपोर्टर, कैमरामैन लेंगे आपका इंटरव्यू।
और वो उन चैनल्स पर प्रसारित होगा जिन्हें पहले से लाखों लोग सब्सक्राइब किए हुए हैं और जिनके करोड़ों में व्यूज है।
तो छोड़िए पुराने तरीके, अपने इंटरव्यू, कैंपेन्स और इवेंट को कीजिए जमे जमाए चैनल्स के जरिए वायरल।
ज्यादा जानकारी के लिए नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक कीजिए।